हेलो एब्रीबान, वेलकम बैक टू माई चैनल अन्वेर काट नीटिंग, आज के वीडियो में ये वारी ड्रेस हम बनाना सीखेंगे, जो कि लडू कोपाल जी ने पहनी हुई है, बहुत शानदार ड्रेस है, और बहुत फिटिंग के साथ ये ड्रेस आई है, ये देखी, इसक इतना सुंदर निकल के है, कहीं से भी उचनेच नहीं है, और जो मैंने यहां पर बीड्स लगाए हुए है, इससे क्या है कि ड्रेस की ग्रेस बढ़ जाती है, और एक एक बीड्स मैंने यहां पर लगा दिया, तो बहुत शानदार ड्रेस है, यहां पर देखी, यहां पर कॉ वाहू कुछ की सारा कुछ जो है सेट आया है बिल्कुल तो आप वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिए मैंने बीच में बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स दिये हुए हैं कि हमने कहां से क्या करना है और कितने नंबर के लिए कितने फंदे डालने हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं पहले हम इस ड्रेस का गेर बनाएंगे तो गेर बनाने के लिए ने मैंने यहां पर 21 फंदे जो अपनी नीडर पर बना लिए हैं जी देखिए 21 फंदे डालने के बाद हमने इस रो को जो हमारी फर्स्ट रो होगी इसको सीधा बनाना है ऐसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, शोला, 17, 18, 19, 20, और ये लास्ट में 20 इसको मैं उल्टा फंदा बना लूँगी क्योंकि हमने न इस तरफ से भी सीधी ही रो बनानी है तो दागा तो पीशे करना ही है हमने चाहे इसको सीधा बना के बाद में गुमा लो दागा चाहे पहले गुमा लो तो मैं पहले ही बना लेती हूँ जब दागा परतना हो तो अब फिर से हम इस रो को सीधा बनाएंगे 21 फंदे हैं जो इनको हमने सीधा सीधा बुन लेना है यह हमारी फर्स्ट रो से शुरू हो जाती है तो यहीं से हमारा पैटर्न बनना शुरू हो जाता है कि तो इसे सीधा बुंदे हुए हम कि स्सेकर्ण रो को कम्प्लीट कर लेंगे दो स्लाई यां हो चुकी है हमारी अब आब आगया है तीसरी स्लाई पर तीसरी स्लाई में क्या करेंगे पहले फंदे को बुल लेंगे पहला फंदा हमने न बुल के ही लेना है अब दागा चाहे तो इस साइड कर लो हमने जाली डालनी है ऐसे करके जाली डालो चाहे ऐसे दागा रैप करके ही जाली डालती हूं बस आदत हो जाती है हमें दागा रैप करके जाली डालेंगे और दो फंदों का एक फंदा बना देंगे फिर से दागा रैप करेंगे ये दूसरी बार जाली डालेंगे दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे इससे क्या होता है कि ना तो फिर से रैप करेंगे और चौती बार जाली बनाएंगे दो फंदो का एक फंदा करेंगे चार बार हमने जाली बनानी है तो दो फंदो का एक फंदा करना है साथ में ये देखिए नजर आ रहा है एक, दो, टीन, चार चार बार हमने दो का एक किया और साथ में जाली डाल पिर से पांच भी बार जब जाली डालेंगे तो हमने दो फंदों का एक फंदा नहीं करना Simply हमने सीधा फंदा बुल देना है और यहीं से देखिए मैं शुरू में ही आपको जो इसका ट्रिक है वो बता देती हूँ जैसे पांच भी जाली डाली तो एक फंदा बना लिया अब हमारे पेशे जो फंदे हैं बारा फंदे हैं इसको इंकलूड करके टोटली हमारे पास बारा फंदे हैं तो मैं आपको काउंट करके भी बता देता हूँ कोई डाउट नहीं रहना चाहिए कि बाद में कोई हम प्रॉब्लम फेस करनी पड़े कि हम पता नहीं चाहता हमारे फंदे बढ़ जाते हैं कभी घड़ जाते हैं हो भी जाता है ऐसे अगर हम सही तरीके से जाली नहीं बनाते तो हमारे फंदे कम हो जादा हो जाते हैं एक फंदा मैंने जाली जिससे बना लिया यह दूसरा तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा ग्यारा फंदे बनाने हैं हमने हर बार सीधे जब बार्वां फंदा मनाएंगी तो दागापनी तर्फ करके इसको उल्टा बना देगी देखे बारा सीधे जब भी हम पांच वी चार जालीय बना लेंगे तो पांचवें जाली जब बनाएंगी तो उतकोコщее करके हमारे पांधrà बारा फंदे पीशे बचने चाहिए क्योंकि इस तरफ हमने फंदे बढ़ाते जाना है पिछली तरफ हमने फंदे छोड़ते जाना है एक तो था यह कि हम महारे पास बारा फंदे बचने चाहिए हर रो में हमने बारा फंदे ही पीछे रखने हैं फंदे बढ़ेंगे लेकिन उनको हमने कैसे हेंडल कर रहा है वो मैं आगे बताती हूं आपको नेक्स्ट रो में तो इसको भी हमने सीधा बनाना है जो पैटरन हम बना रहे हैं यह सीधे फंदो का ही आप देखिए यह बारा फंदे मैंने बना लिए दो चार शे आठ दस बारा बारा फंदे बनाए सीधी अब दागापनी तरफ करेंगे और यहां पर दस फंदे पीशे बच गये हैं इनको हम उल्टा बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और ये दस, ना तो हम, यहां जो हमने उल्टे फंदे बनाने हैं न, जो इस बार उल्टे बनाएं हैं, हर बार हमने ऐसे ही उल्टा ही बनाने हैं, दस फंदे, पता चाल जाएगा, जब भस्त जाली आएगी हमारी, तो उसके बाद हमने धागा अपनी तरफ कर लेना है, और दस फंदे उल्टे बना लेने हैं, और इस तरफ हमने बारा फंदे ही पहले सीधे बनाने हैं, और दूसरी तरफ जब मुड़के आएंगे, हम रॉंग साइड में, बारा फंदे ही हमने फिर से सीधे बनाने हैं, तो फिर से देखिए एक बार, पहले फंदे को बुन लेंगे, और सेम प्रसेस रिपीट करेंगे, दागा रैप करेंगे, चार जालियां बनाएंगे, और साथ में जाली डालेंगे, लेकिन फंदा बनाएंगे नहीं, एक जाली दागर एप किया, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दूसरी जाली, दागर एप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीसरी जाली, दागर एप करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, चौत्छी जाली, चार जालियों में ना तो हमने फंदा यहां पर यह देखिए एक फंदा हो गया दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा ग्यारा फंदे हमने बनाए सीधे था अपनी तरफ करेंगे बारवे फंदे को उल्टा बनाने अब हमारा पीछे एक फंदा बच गया है इस फंदे को हम नहीं बुलेंगे यहीं से टर्ण कर जाएंगे अभी मैं आपको एक और ट्रिक बताऊंगी क्यों यह फंदा हमारा पीछे बचा है क्योंकि हमारा जो पांच भी जाली बना रहे है ना उससे हमारे फंदे बढ़ रहे हैं और जो फंदा बढ़ेगा बारा के बाद बारा फंदे बुलने के बाद जो फंदा बढ़ेगा उसको हम नहीं बुलेंगे वहीं से टर्म कर जाएंगे यह देखिए अब हम बारा फंदे सीधे सी दिमना लेंगे और यह देखिए जहां पर ना जाली आ गई है जाली जब आएगी ना हम निदाग अपनी तरफ कर लेना है एक दो तीन चार पांच छ जाली देखिए साथ आठ नौ दस दस फंदे उल्टे बना दिये हैं हमने यही परसेसर रपीट करते जाना है हमारी दो जाली होती भी है इस फंदे को बुन लेंगे दागा रैप करेंगे दो फंदो का एक फंदा करेंगे और साथ में जाली डाल देंगे फिर से दागा रैप करेंगे दो फंदो का एक फंदा बनाएंगे और जाली डाल देंगे दूसरी जाली दागार एप करके तीसरी जाली दागार एप करके दो फंदों का एक फंदा बनाया चोथी जाली पांच भी जाली में हम फंदा नहीं बढ़ाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा जारा फंदे सीधे बनाएंगे, दागापनी तरफ करके बारमार फंदे को उल्टा बना देगे अब इस बार हमारे पास पीछे दो फंदे बच गए क्योंकि जो पांच भी जाली है ना, इससे फंदा हमारा बढ़ रहा है जो फंदा बढ़ेगा उसको हम पीछे छोड़ देंगे वहीं से टर्न कर जाएंगे उसको बुनेंगे नहीं जैसा कि मैंने बताया एक तो ट्रिक यह है कि हमने 12 फंदे काउंट करके बुनने ही बुनने हैं पीछे जो फंदे बचेंगे उनको लेफ्ट कर देंगे एक तोlar एक दूसरी ट्रिक ये है कि ऐसा सोच आप बना लीजिये मन कि पहले वैने लास्ट्रो में एक फंदा शोड़ा इस बार मैं दो बंदे शोड़ूंगे तींसरी बार मैं चॉरति बार में चार फंदे सब्सक्राइब ने उसको भी कांट करके आप सकते हो कि पहले में इस बार रहे हैं जैसे यह देखिये फंदा है मैंने डूसरी तरफ करके से फंदा बनाया उल्टा इस फंदे को हमने दुबारा नहीं बुरना जैसे है लूज है टाइट कर लीए और यहीं से बुरना शूरू क तो दो बार इसको बुल लें गे तो यहां पर नोट बन जाएगी तो बाद में पता चलेगा कि हमने यहां से टर्न लिया है और ने मेरे फंदे शोड़े हुए ऐसे बिल्कुल पता नहीं चलता कि हमने कहां से टर्न किया है तो ये देखिए हमने यहां तक बोन लिया, दो फंदे देखिए मैं पीशे शोड़ दिये, दो को शोड़ देंगे, मैं काउंट करके दिखा देती हूँ आपको, दो, चार, शेट, आठ, दस, बारा, ये फंदे बारा ही रहेंगे हमारे पास, दाग अपनी तरफ करेंगे और उल्टे फंदे बोलेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और ये दर्स, तीन जालियां हो चुकी हैं हमारे पास, ऐसे ही हमने सेम प्रसेस से नौ जालियां बनानी हैं, और हर बार जब हमारी रो शुरू होगी, तो धागा रैप करके, ऐसे दो का एक करेंगे, फिर से दागा रैप करेंगे, दो फंदो का एक फंदा बनाएंगे, फिर से दागा रैप करेंगे, दो फंदो का एक फंदा बनाएंगे, तीसरी बार, फिर से दागा रैप किया, दो फंदो का एक फंदा बनाएंगे, चौथी बार, चार बार हमने दो का एक करना ह और जाली डाल देने, पांच भी बार जब हम जाली डालेंगे, तो कोई फंदा हम नहीं कम करेंगे, सिंपली सीधा फंदा बनाया है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, दागापनी तरफ करके, बार बें फंदे को उल्टा बुल लेंगे, और देखें, इस बार हमारे तीन फंदे बढ़ चुके हैं, अटोमेटिकली इनकी गिंती जो है, बढ़ती जाएगी हमारे पास, लेकिन हमारे पास जो पीछे फंदे बच जाते हैं, दस फंदे उल्टे और बारा फंदे सीधी, यह कम ज्यादा नहीं होते, सिर्फ इस साइड हमारे फंदे बढ़ते जाएगे, हर रो में हमने एक फंदा जो है, बढ़ते जाना है, वो आपकी मर्जी है, कि आप कैसे बनाना चाहते हो, काउंट करके बनाना चाहते हो, या फिर आटोमेटिकली ऐसे भी मैंने इस बार एक फंदा शोड़ा था, नेक्स टाइम मैं दो शोड़ूँगी, नेक्स टाइम मैं ती शोड़ूँगी, तो ऐसा आप करके बना सकते हो, आपको जो तरीका अच्छा लेगे, आप उसी तरीके को अपनाएगे, बारा फंदे हमने, ऐसे सीधे सीधे मून लेने हैं, और दागा अपनी तरफ करके, पहली जाली जो आएगी, उससे लेके हमने लास्ट तक हमारे दस फंदे बनेंगे, उनको हमने उल्टा बना लेना है, बहुत आसान तरीका है, और पैटर्न जो बन जाता है, पूरा कम्प् बना लिए, ऐसे हमारा पैटर्न बनता जाएगा, इस बार हम चौथी जाली बना लें, दागा रैप करके, दो का एक किया, पहली जाली दागा रैप करके, दो का एक किया, दूसरी जाली बनाएंगे, दागा रैप करके, दो का एक किया, तीसरी बार, दागा रैप करके, दो अगर रैप करेंगे तो कोई फंदा हम नहीं कम करेंगे देखिए इस बार्ण में बिना गिने फंदे आपको न बुनके दिखाती हूं अगर आप गिनके नहीं डालना चाहते हैं ऐसे पता चल जाएगा यह देखिए तीन फंदे बचे थे हमारे पास जो वह अलगी ही नजर आ जाते हैं जो हमने फंदे शोड़े हुए हैं गैप में आते हैं और जो हमारे फंदे सटे हुए हैं दूसरे के साथ एक फंदा हम छोड़ देंगे दाग अपनी तरफ कर लेंगे और यह इस फंदे को ऐसी उल्टा बना देंगे यहीं से टर्ण कर जानेंगे और इस फंदे को दुबारा नहीं बुनेंगे टाइट करके बारा फंदे हम सीधे-सीधे बना देंगे अगर आपको पैटर्न पसंद आए यह ड्रेस पसंद आए को वीडियो को लाइक की जिए शेयर कीजिए और चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन के साथ और साथ में कमेंट वोक्स में रादे रादे लिखकर आप ये बताइए कि आपको ड्रेस कैसी लेगी अधिर हमारी यह अब कमप्लीट हो चुकी है राइट साइड आ चुके हैं मैं बिल्कुल भी स्किप नहीं कर रहे हैं इसलिए कोई हमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए बाद में कि हमें पता नहीं चला यह देखिए दागा रैप किया मैंने और दो फंदों का एक फंदा बन बनाया तीसरी बार कि दागा रैप करेंगे और पांचत्लवी बार जब बनाये तो हम सिंपल एक सी भनधा बनाएगे कि इसका जो फ्लेयर है ना वो फंदों के कॉर्डिंग भी निकल के आता है अगर हमारी वूल थोड़ी बरीक होती है ना तो यह देखिए हमने यहीं से टर्न कर जाना है लास्ट राइम हमारे पास चार फंदे थे इस टाइम हमने एक फंदा और शोड़ दिया पांच फंदे हो तो इसका फ्लेयर है वो फूल के अखॉर्डिंग भी आता है यह सेम ड्रेस मैंने पहले बनाई तो किसी कारण वार्श मेरी वह वीडियो जो डिलीट होगी तो अब मैं दोबारा से बना रही हूं पहले मैंने और कलर में बनाई थी अब मैं ग्रीन कलर में बना रही हूं तो उसका फ्रेजर थोड़ा कम था, वो बूल पतली थी, तो इसका देखते हैं, ये बूल थोड़ी मोटी है उससे, फंदे हमने इतने ही रखने हैं, अगर आप तीन और चार नमपर के लिए बनाना चाहते हो ना, तो स्टार्टिंग में ही फंदे कम कर दीजिए, जहां मैंने 21 फ फंदे कर दीजिए, जहां हम चार चार जालियां बना रहे हैं, वहां तीन जालियां बना दीजिए, और इस साइड हमने नौ जालियां बनानी है टोटल, तो नौ जालियां बनाएंगे ना, वहां पार भी आप साथ जालियां कर दीजिए, इससे आपका जो ड्रेस है ना, व बढ़ा दीए तो देखिए एक, दो, तीन, चार, चार जाली हैं हमारी हो चुकी हैं, पांच में जाली बनाएंगे सिंगल फंदे से और दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारवें फंदे को उल्टा फंदा बनाएंगे, ये देखिए, दो, चार, शे, फंदे हो चुके हैं, हमारे, शे, फंदे हो चुके हैं, और साथ जालियां हमारी बन चुकी हैं, क्योंकि जो फंदा है ना, वो हम, हमारी जाली एक नंबर जादा जाती है, फंदा एक कम होता है, क्योंकि पहली जाली जब हम बनाते हैं ना, उसमें हम कोई फंदा नहीं यह वाले फंदे हमारे 8 होंगे तो जालियां हमारी 9 बन जाएंगे मैं बहुत ही मोटे मोटे तरीके से आपको समझाना चाहते हूं मैं इद करती हूं कि आपको अच्छे से समझा रहा होगा तैसे दिखिए पहला फंदा बुल लेंगे दागा रैप करेंगे और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे पहले बार दागा रैप किया फिर से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे दूसरी बार दागा रैप करके दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे तीसरी बार फिर से दागा रैप करेंगे दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे चौती बार और पांची भी बार सिंगल फंदे से हम बना देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ग्यारा फंदे सीधे बनाएंगे, बारवे फंदे को हम उल्टा बना लेंगे और ये दिखिए, दो, चार, शे, साथ फंदे हो चुके हैं बैक साइड में हमारे और यहीं से हम टर्न कर जाएंगे इस फंदे को ऐसे ही स्लिप कर लेंगे और ग्यारा फंदे बीच में सीधे सीधे बना लेंगे ग्यारा फंदे सीधे बनाने के बाद आगा आपनी तरफ कर लेंगे और दस फंदे जो हम है उल्टे बनाएंगे अगर आप काउंट नहीं करना चाहते तो भी असानी से पता चल जाता है जाली यह आ जाती है जाली से हमने शुरू कर देने हैं यह हमारे पूरे दस फंद ही होते हैं अब हमारी नॉमी जाली बन रही है पहले फंदे को ऐसे बुल लेंगे दागा रैप करके पहली जाली डालेंगे दो फंदो का एक फंदा बनाया है दागा रैप करेंगे दो फंदो का एक फंदा करेंगे दूसरी बार दागा रैप करेंगे दो फंदो का एक फंदा बनाएंगे तीसरी बार दागा रैप करेंगे दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे चौथी बार और पांच भी बार हम सिंपल फंदा बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ग्यारा फंदे सीधे बनाएंगे, दागा अपनी तरफ करके ये बारवा फंदा उल्टा बना देंगे अब देखिए, दो, चार, शे, आठ, आठ, आठ फंदे हमारे पीछे बच चुके हैं और यहां हमारा पैटर्न जो है, कम्प्लीट हो चुका है हमने आठ फंदे ही छोड़ देते पीछे, आठ फंदे जो छोड़े हैं हमने, उसका रीजन क्या है क्योंकि जहां पर हमारा पीछे स्पेस है न, यह देखिए, पीछे से नेरो बन रहा है और यहां से ब्रॉड बन रहा है तो हमने ऐसा ही बनाना है क्योंकि यह हमारा ब्रॉड एरिया है वो एंडिंग एरिया है और जो नेरो एरिया वो स्टार्डिंग एरिया है नेरो एरिये से हम बाद में चोली के फंदे उठाएंगे अगर हम सेम इतना ही फंदे रखेंगे तो बाद में हमें जो बनाने में प्रॉब्लम होगी क्योंकि दोनों साइड फ्लेयर एक जैसा ही हो जाएगा यह थोड़ा आगे चलके हमें पता चलेगा तो देखिए इस तरह हमारी नौ जालियां कम्प्लीर हो चुकी हैं मैं काउंट करके आपको दिखाती हो कि कितनी जालियां बनी है कि स्टार्टिंग से देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और यह नौ नौ जो है नेडल के साथ अब हम क्या करेंगे ध्यान से देखिए पहले ना दो फंदों को एकठा लेंगे दो फंदों का एक फंदा बनाया एक फंदा कम कर दिया मैंने फिर से दो फंदे लेंगे और दो का एक कर देंगे दूसरी बार यह पर तीसरा फंदा कम हो गया दागा हमने ज्यादा पीछे टाइट नहीं रखना मेडियम से हाथ से रखना है हमने चार पाँच छे साथ आठ और ये नौ नौ फंदे हमने कम कर दी ये देखिए ऐसे हमारी चैन बन जाएगी तो बस हमने नौ जा लिया बनाई तो नौ फंदे हमारे बढ़ गए नौ फंदोगा हमने कम कर दी अब देखिए अब मैं और एक असान तरीकी से आपको बताती हूँ अब यहाँ पर हमारे 21 फंदे होने जाएगे अगर हमारे यहाँ पर 21 फंदे से कम जाए जादा बनते हैं तो हमसे कही ना कहीं गलती हुई है तो count कर लेते हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 और 21 21 फंदे पूरे हैं अब गौर से देखिएगा पहले फंदे को हम ऐसे बुल लेंगे सेम प्रसेस रिपीड हो रहा है अब हमने क्या करना है दो फंदों का एक फंदा करना है जैसे हमने स्टार्डिंग में किया जालियां डालनी चुरू की दागार एप कर लिया है मैंने इन दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे चार बार, एक बार हो गया, ये दूसरी बार दो फंदों का एक फंदा बनाया और साथ में जाली डाल दी दो, तीसरी बार धागर एप किया, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे धागर एप किया, चौथी बार दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और पांच भी बार सिंपल हमने ऐसे बारा फंदे बुल लेने हैं ये देखें मैं काउंट करती हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा और ये बारा ये देखें पूरे फंदे हैं हमारे ना कोई फंदा कम हुआ है ना ही बड़ा है अब इस फंदे को हम जब हम देखिए यहां पर नया पैटर्न शुरू करेंगे ना लास्ट में पहुंच जाएंगे क्योंकि इसके बाद तो हम एक एक फंदा शोड़ते ही जाएंगे जब हम last में पहुंचेंगे न तो last में इस फंदे को slip नहीं करना हमने ऐसे बुनके लेना है चाहे तो आप पहले ही धागा गुमा लीजिए जैसे मैं गुमा लेती हूँ इस बार मैंने नहीं गुमाया तो मैंने उल्टा फंदा बुनके धागा गुमा लिया और बैक साइड से फिर से हम सीधे फंदे बनाना शुरू करते हैं बारा फंदे हम सीधे बनाएंगे और दागा अपनी तरफ करके दस फंदे उल्टे बना लेंगे यहां से हमारा जो दूसरा पैटर्न है न शुरू हो चुका है सेम तरीके से हमने अब नौ जालियां बनानी है जब पहली जाली बनाएंगे तो कोई फंदा हमने नहीं शूर ना बारा के बारा फंदे हमने बुनने हैं दागा अपनी तरफ करके यह देखिए एक दो तीन चा पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस ना तो मेरा उल्टे फंदो में कोई फंदा कम हुआ है ना ही मेरा सीधे फंदो में कोई सीधा फंदा कम या ज्यादा हुआ है सेम तरीके से ऐसे हमने इस पर पैटर्न को बनाते जाना है और फुल फ्लेयर हमारा बनने तक हम ऐसे ही बनात जाएंगे नौ जाली हम नाने के बाद नौ फंदे हम कम कर देंगे और करंट हमने उसी रो में फिर से जाली बनानी शुरू कर देने हैं और पूरी रो सीधे-सीधे बंदों की बना ले रहे हैं उसके बाद जब हम अब जो दूसरी जाली हमारी शुरू होगी ना दूसरी जाल इस बार हम दो फंदे शोड़ेंगे, ऐसा भी हो सकता है, आपको जो तरीका अच्छा लगे, आप उसी तरीके से बनाएगे, तो ऐसे ही मैं फुल फ्लेयर बना लूँगी, क्योंकि आपको मैंने सारा समझा दिया है, मैंने बिल्कुल स्किप नहीं किया, कोई डाउट नहीं र बारा, मेरे बारा पैटर्न आए हैं, बारा पैटर्न में ये देखिए, सर्कल जो है, कम्प्लीट हुआ है, बीच वाला सर्कल, ये देखिए, ये बात मैं आपको बता रही थी, कि हम यहां से नेरो क्यों रखते हों, नेक्स्ट जो एंडिंग है, उसको ब्रॉड क्यों करते हैं, तो ऐसे हमने घेर बनाना था एक तरह का, अब यहां से हम चोली के फंदे उठाएंगी, इसलिए हमने ये एरिया थोड़ा नेरो रखा है, कि हमारा जो बाद में हमें मुश्किल ना हो, अब हमने राल लास्ट में क्या करना है, देखिए मेरे कितने फंदे बचे हैं, द अब हमने यहां पर कोई जाली नहीं बनाने, तो ऐसे सीधा सीधा बुन लेंगे हम इनको, ये देखिए जो फंदे हम छोड़ देते हैं और ये वहीं से टर्न का रह जाते हैं, तो काफी गयप आ जाता है, लेकिन जिस रो में पूरी फंदे को हम बुन लेते हैं, तो सारा गयप कवर हो जाता है, अब सारे जो है, बिलकुल सटके आए हैं फंदे, एक दूसरे के साथ गुंते हुए हैं, इस रो को भी हमने सीधा ही बनाना है, अब धागा पीछे कर लेंगे, पहला फंदा बना की, और सीधा सीधा बुनते हुए पूरी रो को कम्पलीट कर लेंगे, इसके बाद हम राइट साइड से ही फंदे बंद करना चुरू कर लेंगे, बंद कैसे कि जैसे मैंने अपनी जाली के फंदे बंद किये ना उसी तरीके से हमने बंद करने है मेरी एक जो होती है न मैं एक क्या करती हूं ट्रिक कह लीजिए आप अगर मैं राइट साइड से फंदे बंद करती हूं मोस्टली मैं करती राइट साइड से हूँ क्योंकि राइट साइड में हम बंदे बंद करते हैं तो राइट साइड में हमारी जो फिनिशिंग वो बंदी रहती है यह देखिए फंदा मैंने पीशे कर लिया क्योंकि हमने राइट साइड से फंदे बंद करने थे तो अगर आप आप और रॉंक साइड से फंडे बंद करते हो तो रॉंक साइड में ही दागा रखियार फिनिशिंग का एक फंदा बनाने ऐसे करते जाना है जो फंदा हमारा बच्च्य कान एक राइट नीडल पर उसको हमने लेट नीडल पर लेले ना है फिर से दो ऐसे बना देना है और ऐसा करते हुए हमने के सारे बंद करते हैं का教表 है नीशिंग जो है right-side में आ रही है तो कफी सुंदर Gomez रही है तो इस पर ने कमसरे बन्द कर लेते हैं सारे फंदो को मैंने blind off अब देखें किनी भीनिशिंग से मैंने किया है बहुत प्यारी सी चैन बनती है ऐसे अगर हम medium सा हाथ रखते हैं अब देखे अब हम ना यहां पर मैंने मार्किंग कर लिया है जो जैसे हमारा यह वला एरिया था यहां पर मैंने हाव पार्ट कर लिया यह देखे ऐसे कांट करके कर लिजिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारत, जैसके मेरे पास 12 पैटर्न है, तो शेख हमने कर लिए, अब हमने यहां से चोली के लिए फंदे उठाने हैं, 32 फंदे उठाने हैं, 16 फंदे हम इस हाफ पार्ट में से उठाएंगे, 16 फंदे अब इस हाफ पार्ट में से उठाएंगे, equally gap में हम उठाएंगे, ऐसा नहीं है कि इस साइड हम ज्यादा उठा ले, इस साइड हम कम उठा ले, ऐसा नहीं करेंगे, तो इसलिए मैंने मार्किंग की है, और यह दागा मैंने शोड रखा है, कट नहीं किया, इसी दागे से हम ना फंद तीसरा फंदा यहां से निकाल लेंगे, अगर हमारे फंदी कम रह जाएंगे, तो हम दुबारा से कर लेंगे, चार हो गए, पाँच, छे, साथ, आठ, अभी आठ फंदे भी हमने और उठाने है, तो अब हम थोड़ा, गैप कम कर देंगे, नौ, दस, ग्यारा, तो ऐसे करते हुए हम पूरे गैप में इक्वली फंदे उठा लेंगे, दो, चार, शे, आठ, दस, ग्यारा फंदे हुए हैं, अभी हमने इस साइड सोला उठाने है, और सेम साइड से सोला उठाने है, तो इस फंदों को उठा लेती हूँ पहले मैं, यहां पर मैंने सारे फंदे जो हैं, उठा लिये हैं, मैं आपको काउंट करके दिखा देती हूँ कि मैंने कितने फंदे उठाए हैं, जी देखिए, दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चौदा, सोला, अठारा, बीस, बाईस, 24, 26, 28, 30, और यह 32, 32 फंदे उठाए हैं, और आप देखिए कि मैंने इक्वल गैप में उठाए हैं, कहीं से भी ऐसा नहीं, कहीं गैप है या कम है या ज्यादा, इक्वली गैप में उठाए हैं मैंने, तो अब हमने इन फंदों को बुनना है, पहले फंदे को तो हम उल्टा बनेगे, जैसे हमने नीचे सीधे फंदों से पूरा अपना प्रजेक्ट बनाया है, ऐसे हमने उपर भी सीधे फंदों से ही दोनों साइड हम सीधा सीधा ही बनाएंगे, जैसे कि ये मैं ड्रेस है जो पांच और शे नंबर के लिए मना रहे हूं, अगर आप तीन और चार नंबर के लिए मनाना चाहते हैं, तो आप चार फंदे कम कर दीए, बत्तिस फंदों की जगा, आप अठाइस फंदे कर दीए, तो ऐसे देखिए, मैंने पूरी रोग कम्प उनके ही लेंगे, तो ऐसा करते हुए, जैसे कि मैं इसको दो सलाइयां गिल लोगी, जिस रोग में हमने फंदे उठाए हैं, उसको भी हम काउंट कर लेते हैं, तो हमने 6 सलाइयां टोटल डालनी है, 6 सलाइयां डालेंगे, तो तीन रोग हमारी निकल के आएंगी, तो हमने इतना बनाना है, उसके बाद जो नेक्स प्रसेस है, उसको देखेंगी कैसे बनता है, पैसा करते हुए हम, तीन धारियां निकाल लेंगे, तो मैंने यहां पार 32 फंदों की हैं, जो बारा सलाइयां डाली हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तीन, शे सलाइयां मुझे क कम लग रही थी, तो उसके बाद मैंने थोड़ा और बढ़ा दिया, ताकि हमारा जो स्पेस है, वो कम्प्लीट हो जाए, अब देखिए, आगे हमने क्या करना है, अब हम यहां पर आठ फंदे कम कर देंगे, पहले दो फंदों में नीडल इंसर्ट करेंगे, और दो का एक कर प्रिक्के से हमने बाइंड ओफ कर रहा है, एक हो गया, उसी फंदे को वापिस दूसरी सिलाइस पर लेंगे, फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे, दो, तीन, चार, पांच, चार, साथ, और यह लास्ट में आठ, आठ फंदे हो चुके हैं, इन फंदों कर हम सिंपल जैसे बुनते आ रहे हैं, सीधा वैसे बुन लेंगे, तो देखिए, शे हो चुके हैं हमारे फंदे, शे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, अंदरा, शोला, शोला फंदे बीच में हमारे बच गए, आठ फंदे हमने इस साइड वाइंड आफ कर दिये, देखिए, दो, चार, शे, 8, 8 फंदे इस साइड बायनिघ ओफ करेंगे, अगर आप जाहो तो इस इरो में वाइंड आफ कर दो, तो बाद में इस साइड हम दागा जोंइट कर लेएगे, तो इसी रो में कर देते है, फनिशनग बन जाएगी इसी में अलग से दागा जोनेट करनेंगे एक है दो कि तीन कि चार कि पांच कि छे हो गए साथ और यह लास्ट में हमारा एक फंदा बचा है यह वाला हमारा एड़ दस्टी जाए ऐसे कट कर देंगे और इसको यहां पर पक्का कर देंगे बाद में इस फंदे को हम दागे को हाइड कर देंगे अब हब आ जाते हैं बैक साइड बैक साइड में अब हम दागा जोनेट क गुना है ऐसे दागा थोड़ा दबा लेते हैं पक्का हो जेगा दागा पीशी कर लेंगे एक फंदा हो गया दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ फंदों को न हमने यहीं से वापस ले लेना है इन आठ फंदों को हम पहले बुनेंगे कम से कम हम 14 स्लाइया डालेंगे इन फंदों की कि आठ फंदों कि आठ फंदों कि जोड़ा स्लाइया डालेंगे तो साथ हमारी रो निकल के आएंगी अब देखते हैं साथ रो में हमारे जो वाजू हमने बनानी है वह कम्प्लीट हो जाती है यह नहीं तो यह जैसे हमने यहां पर दागा जॉइंट किया है ना सेम तरीके से हमने रॉंग साइट से ही यहां पर दागा जॉइंट करना है और ऐसे ही एक लंबी स्ट्रिप बना लेनी है सिंपल है जैसे हम उल्टा सीधा सीधा बुनते आ रहे हैं उसी तरीके से हमने बुनना है कोई समें मुश्किव बात तो है नहीं जो समझ में ना आए तो चलिए मैं बना लेती हूं इतना कि अधिश्क के तो मैंने यहां पर दोनों जो लंबी पटिया हैं बना लिए इस तरीके से आजाएगी हमारी लंबी पटिया तो इस जो हमारी 8882 को मैंने बुना है इसको मैंने 14 सलाइयां डाली दो चार शे 8 10 12 14 14 28 बन जाती है 28 सलाइयां डाली है 14 धारियां हमारी निकल गए एक बात मैं रपीट करना देना चाहती हूं जैसे कि मैंने पहले बताया था कि हम 6 धारियां बनाने के बाद यहां पर डिक्र यहां से इसको दो पाट में ड्वाइड कर लेंगे वैसा नहीं करना हमने हमने यहां पर शे सलाइयां डालेंगे शे सलाइयां जैनके तीन दार यहां डालके हमने दोनों साइड से आठार फंदे कम कर देने उसके बाद फिर से हम तीन दार यहां निकालेंगे जैनके शे सला ब्लाईन डालेंगे तो 14 हमने निकल के आएगी दिए देखिक को मेंने फोल्ड करके रखा है आ oxy आपकी एह फ्लूलीयत के लिए हुआ यहां पर तो इस दागे के साथ हमने ऐसे इस को खागे कर लेना है यहां तो इस दागे के साथ हमSi आइए इसको को सलाई करने के लिए हम दागा मेडल में डालेंगे अगर तो आप देखिए उल्टी साइड से करना चाहते हैं तो आप ऐसे फोल्ड कर लिए उल्टी साइड से थोड़ा मुश्किल होता है समझ में नहीं आता यह देखिए ऐसे आएगा और आप जैसे जिस तरीके से बंद कर करना चाहो उसी तरीके से कर सकते हो वह उल्टी साइड से कोई कंबल सरी नहीं के हमने ऐसे ही करना अगर हम सीध़ी साइड से कर रहे है न इसे हमारे सीधी साइड है और हमने यह वाली पीम, यहां पर रख़िए, तो हम क्या करेंगे? इसको ऐसे सिलाइ करेंगे दोनों साइड से हम एक एक फंदा लेते जाएंगे और बड़ी ही फिनिशिंग के साथ हम सिलाइ करेंगे कैसे दिखिए ऐसे कोर्णर से कोर्णर मिला लेंगे, फिर इस साइड कैसे लेंगे अग को एक सब्सक्राइब कर लो इसमें कोई हैं प्रॉब्लम नहीं कि हमने ऐसे ही करना है इसे हमारा है कौरनर से शोटी नहीं होनी चाहिए जब हमारा कॉर्णर टच हो जाएगा न ऐसे देखिए बिल्कुल टच में करेंगे जब हमारा कॉर्णर टच हो गया यह देखिए बिल्कुल टच हो गया अब न यह वाला होल काफी बड़ा है यहां पर हमारी बाजू गुए अगर हम इतना ही बड़ा होल रखेंगे रहा हमारी बाजू बाहर निकल जाएगे तो इसी दागे के साथ हमने ऐसे करना है अब हम उप्रकी तरफ जाएंगे 3-4 स्टीच लगा देंगे थोड़ा बंद कर देंगे इतने हमारे जो आरम होल है न थोड़ा छोटा कर देंगे तो इसलिए मैंने थोड़ा ना लंबा धागा रखा था कि हमें बाद में अटेच ना करना पड़े देखिए इतना कर लेंगे इतने में हमारी बाजू काफी prefitting में आएगी इतना है मैंने इदा रखा है इतना ही मैंने इदा रखा है इकल्ध गैब है चाहे आप major करके बना लीजिए चाहे आप idea से भी बना लीजिए बनाते बनाते थोड़ा आइडिया तो होई जाता है कि हमने कितना बनाना है ऐसे हम दागा थोड़ा पीछे खींच देंगे ताकि हमारा दागा निकले ला देखिए हमारी द्रेसे जो रेडी हो चुकी है और मैंने यहां फलेयर पे अपने बीड्स लगा लिए बीड्स लगा लिए और बटन भी मैंने लगा लिए है अब हमारी जो चोली है मिल्कुल बनके रेडी हो चुकी है अब पहनाते हैं हम लडुकपाजी को यह देखिए ऐसे लेंगे और बैक साइड हम पीछे करेंगे जो जो हमारी खुली हुई है साइड वह हम आगे करेंगे ऐ कैसे पहना देंगे बहुत इजली आ जाती है बहुत ज्यादा इजली आती है बिल्कुल कमफर्टेबल है ड्रेस ऐसे हम आगे से ऐसे बटन बंद करते हैं हमारी ड्रेस जो है बनके रेडी हो चुकी है पिस कितना अच्छा फ़ियर निकल के आया है और बिल्कुल वह गैप में नहीं है है और जैसे मैंने जहाँ पर इट से लगाए हुए थो बीड में यहाँ पर लगा दूंग, एक sıट इस साइड तो मैंने यहाँ पर भी दोनों साइड बटन लगा दिया है इससे क्या होता है कि ड्रेस की ग्रेस जो हैं बहुत जजादा बढ़ जाती है बहुत शादा कहोई नहीं काम है क्योंकि फ्लेयर बोखोँ शान्दार निकलकर आई है बना भी बहुत सुन्दर है तो देखिए कितनी प्यारी ड्रेस है तो बहुत शान्दर काना जी को आई है और बहुत ही फीटिंग में आई है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेय दूर लिखिएगा तो मिलते हैं के नहीं वीडियो के साथ तो थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो बाबाई